सिवान में शनिवार की शाम बेखौफ अपराधियों ने एक हिंदी दैनिक अखबार के पत्रकार सह महराजगंज अनुमंडलीय प्रेस क्लब के अध्यक्ष राजेश अनल को गोली मार दी। घटना के बाद इलाके में दहशत का माहौल कायम हो गया है। घटना महाराजगंज थाना क्षेत्र के मोहन बाजार का है। घटना में बताया जा रहा है कि पत्रकार राजेश अनल अपना स्टेशनरी कॉपी किताब की दुकान से अपने घर नखास चौक पत्रकार नगर अपनी बाइक से लौट रहे थे। वह जैसे ही शहर के नखास चौक के समीप पहुंचे, इसी दौरान एक बाइक पर सवार दो की संख्या में हथियारबंद अपराधियों ने उन पर अंधाधुंध गोलियां बरसा दी। बताया जाता है कि अपराधियों ने तीन चार राउंड फायरिंग किया, जिसके बाद दो गोली पत्रकार को लग गई। पत्रकार को गोली जांघ के ऊपर कूल्हे में लगी है। इधर घटना के बाद अपराधी मौके से अपना बाइक लेकर फरार हो गए। गोलीबारी की घटना के बाद मौके पर अफरा तफरी का माहौल कायम हो गया। इसके बाद पत्रकार को आनन फानन में लेकर महाराजगंज सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में इलाज के लिए लाया गया, जहां चिकित्सकों ने गंभीर स्थिति बताते हुए उन्हें सिवान सदर अस्पताल रेफर कर दिया। सिवान सदर अस्पताल लाए जाने के बाद चिकित्सकों ने गोली फंसे होने की बात कहते हुए उन्हें Patna पीएमसीएच रेफर कर दिया। इधर पत्रकार पर गोलीबारी की घटना के बाद जिला भर के पत्रकारों में खासा आक्रोश व्याप्त हो गया है।
जुड़ो दीक्षांत से, करो फ्री खुद को स्ट्रेस से। गूगल प्ले स्टोर से दीक्षांत ऐप डाउनलोड कर अपने स्टडी को बनाओ आसान और मजेदार। दीक्षांत देता है topic wise video with animated visuals and concept wise study materials. हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।